हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो गाइस आज की स्वड़ों में हम आपको बताने वाले हैं यहाँ पर एक प्रॉलम के बारे में कि आप जब भी किसी भी फाइल को एक्स्ट्रेक्ट करने जाते हैं या फिर copy, paste या cut या move करने जाते हैं तो इस प्रकार की प्रॉब्लम आती है replace, skip, rename और cancel हो फक्ताए एकाक और नामिया पर add हो तो कैसे आप इन प्रॉब्लम को solve कर सकते हैं और गाईस इससे होता क्या है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो में बने रहिए वीडियो को like और चैनल को subscribe कर लिजिए आगे भी आप ऐसे interesting वीडियो पाने वाले हैं तो जैसा कि गाईस मैं अपने देखिए file manager में जाता हूँ जैडचीवर में जाता हूँ और यहाँ पर एक folder है अब गैस यहाँ पर अगर इस zip file है अगर zip file extract करते हैं तब भी ऐसी problem आ जाती है तो यहाँ पर अगर मैं क्लिक करता हूँ और extract hair पे क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर एवारी problem आ रही है तो यहाँ पर अगर हम replace पे देखे click करेंगे तो इसी नाम से पहले से एक file है यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है already exit तो यहाँ पर यह बता रहा है कि पहले से इस नाम से file है इसलिए यहाँ पर ऐसी problem आ रही है तो अगर आप replace करेंगे तो क्या होगा जो इस नाम से पहले से file रहेगी और यहाँ से हट जाएगी आपके phone से delete हो जाएगी और दूसरी वाली replace होकर आ जाएगी और अगर आप skip पर click करेंगे तो एक जो पहले से ए भी रहेगी और एक जो बाद में अभी यहाँ पर जो हो रही है ए भी यहाँ पर skip होकर आ जाएगी और यहाँ पर आप rename कर सकते हैं इसे और यहाँ से cancel कर देंगे तो cancel हो जाएगा कुछ भी नहीं होगा तो चलिए हम click करते हैं अगर बहुत सारी file है तो यहाँ पर आप apply to all file पर click करके अगर आप click करेंगे तो जितना भी रहेंगे सब यहाँ पर हो जाएगे तो guys अगर आप replace पर click करेंगे और यह जो file रहती है अगर ज़्यादा बड़ी रहती है ज़्यादा MB की रहती है तो कुछ वक्त लगते हैं लेकिन अगर आप skip पर click करेंगे तो कुछ ही second में हो जाएगा तो चलिए हम click करते हैं यहाँ पर replace पर तो जैसे replace पर देखें यहाँ पर हम click किये कम MB की थी तो यहाँ पर तुरंत replace हो गई अगर हम फिर से click करते हैं extract hair पर click करते हैं अब यहाँ पर replace पर click करते हैं ठीक लगा कर देखें यहाँ पर हो चुका है अब गैस बात आती है यही अगर कहीं पर copy पेस्ट करना है जैसे कि चलिए अगर इसे हम copy करते हैं यहाँ से मान चलिए कि ए एक OBB फाइल है या फिर कुछ भी आप मान सकते हैं और यहाँ से हम copy या cut कर लेते हैं copy करते हैं अब यहाँ पर उपर click करते हैं डिवाइस मेमोरी पे click करते हैं अब एंड्रोइड पे click करते हैं अब OBB में जाती हैं अब यहाँ पर paste करते हैं तब यह देखें यहाँ पर problem आ रही है यहाँ पर अगर परले से ही file रहेगी exit रहेगी तो यहाँ पर आपको replace पे click कर देना है अगर corrupt रहेगी तो replace नहीं करना है simply आपको कुल मिला जलोकर guys जब भी आप करना तो यहाँ पर skip कर देना जैसे skip कर देंगे यहाँ पर paste हो जाएगा और कोई भी problem नहीं आएगी तो guys आज की दूब बस इतना ही वीडियो को like और channel को subscribe कर लीजिए इसी भी परकार की problem आती है तो comment box में ज़रूर बताना thank you